Hello everyone, welcome to tech Sharmit. आज के सेशन में हम db2 sql का एक और फंक्शन कवर करेंगे जो है sinh. Sinh function कब यूज़ में लेते हैं? जब भी आपको किसी पर्टिकुलर एंगल के लिए Hyperbolic of sine निकालना हो तो उस केस में आप sinh function का यूज़ करोगे। ठीक है, तो ये इसको यूज़ करने के दो वेज हैं। या तो आप sqlrpgle program बना सकते हो, उस प्रोग्राम के अंदर इस फंक्शन का यूज़ करके जो भी वैल्यू आपको रिट्रीव करनी है उसको होस्ट वेरिएबल में स्टोर कर सकते हो, या फिर आप नॉर्मल क्वेरी भी रन करके इस वैल्यू को फेच कर सकते हो। हम दोनों मेथड कवर करेंगे। पहले प्रोग्राम देखते हैं। तो प्रोग्राम के अंदर मैंने क्या किया, यहाँ पे एक sqlrpgle program बनाया जिसमें हम हर बार की तरह पहले कांस्टेंट डिक्लेयर कर रहे हैं sql state underscore valid, जिसमें हमने फाइव टाइम जीरो स्टोर किया है, और इस कांस्टेंट को हम यूज़ करेंगे अपनी क्वेरी को वेरीफाई करने के लिए कि वो प्रॉपरली एग्जीक्यूट हुई या नहीं। उसके बाद में हमारे पास एक रिजल्ट वेरिएबल है। रिजल्ट वेरिएबल में हम क्या करेंगे, जो भी आउटपुट अपने पास आएगा उसको स्टोर करेंगे इस रिजल्ट वन वेरिएबल में। फिर हमने सेट किया है commit equals to star none पे, ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज ये तीन लाइन स्किप भी कर सकते हो। फिर हमने क्या किया, मेन क्वेरी को रन किया जहाँ पे हम फंक्शन को यूज़ कर रहे हैं, एक्चुअल फंक्शन को। ठीक है, तो क्वेरी रन करने के लिए हम क्या करते हैं, हम लिखते हैं एग्जैक sql, जिसका मीनिंग है execute SQL, select sinh three into result one from sys I B M dot sys dummy one. तो इसका मीनिंग क्या है, ये कैलकुलेट करेगा hyperbolic of sine for value three और जो भी उसका आउटपुट आएगा उसको होस्ट वेरिएबल रिजल्ट वन में स्टोर कर देगा। और ये कहाँ से आ रहा है data, from sys I B M dot sys dummy one से ये फंक्शन हमने यूज किया। सिस्टम लाइब्रेरी है तो आप लोग भी इसको यूज कर सकते हो। अब जैसे ये क्वेरी एग्जीक्यूट हो जाएगी तो फिर हम वेरिफिकेशन वाला प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। और क्वेरी का सिंटेक्स बहुत सिंपल है, जस्ट आपको फंक्शन का नेम लिखना है sinh और जो भी पैरेंथेसिस में वैल्यू प्रोवाइड करोगे उसके लिए वो इक्विवेलेंट आउटपुट निकाल के लाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं कि अगर sql स्टेट जो है वो sql state underscore valid है तो डिस्प्ले कर दो रिजल्ट वन को, और वैलिड नहीं है तो प्रिंट कर दो sql स्टेट, जो कि यूजर यूज में ले सकता है अपनी एक्चुअल एरर को आइडेंटिफाई करने के लिए, और साथ में एरर मैसेज डाल दो query ended with an error, और INLR को ऑन कर दो। सिंपल ये प्रोसेस है, इसको करते हैं कंपाइल और कॉल। तो आउटपुट क्या आया, टेन। इसका मीनिंग है कि जब भी आप sin h of three निकालोगे तो उसका आउटपुट आएगा टेन। अब देखते हैं सेम प्रोसेस को हम क्वेरी के थ्रू कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, सिंपली सेलेक्ट sin h। अब इसमें हम होस्ट वेरिएबल तो यूज नहीं करते, तो जस्ट मैंने वैल्यू प्रिंट करने के लिए एक एलियाज यूज कर लिया as sin h value in radians, क्योंकि ये आउटपुट जो रिटर्न करता है वो रेडियंस में करता है, from sys I B M dot sys dummy one. तो सेम क्वेरी है, जस्ट यहाँ पे हम होस्ट वेरिएबल यूज नहीं कर रहे, sqlrpgle में हम होस्ट वेरिएबल यूज करते हैं क्योंकि उसमें कोई वैल्यू जो भी आ रही है उसको स्टोर करने के लिए वेरिएबल चाहिए। और उसके बाद में सिंपली एंटर हिट कर दो। जैसे ही आप एंटर हिट करोगे तो आउटपुट इस तरह से प्रिंट होगा six point one zero two zero something.
ठीक है, तो आई होप दोनों मेथड आपको क्लियर हुए हैं कि किस तरह से हम Hyperbolic of sine निकाल सकते हैं sqlrpgle प्रोग्राम के अंदर, साथ में हम उसी फंक्शन को कैसे नॉर्मल क्वेरी पर रन कर सकते हैं वो भी हमने डिस्कस कर लिया। इस सेशन के लिए इतना ही था, नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching tech Sharmit.